अस्सलाम वालेकुम students, hope all would be fine. देखिए बेटा, आ, हमने चैप्टर फोर सेल को स्टार्ट किया हुआ था, तो आज हम नेक्स्ट टॉपिक उसका पढ़ेंगे जो है जी cytoplasm. तो आज हम कंटिन्यू करेंगे कि जी cytoplasm क्या होता है, cytoplasm को किस तरह हम डिफाइन करेंगे, cytoplasm की कंपोजिशन क्या होती है, cytoplasm की लोकेशन कहाँ पर होती है सेल के अंदर, और इसी तरह cytoplasm के Function कौन से होते हैं, ये सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं जी। जी बेटा मूव करते हैं टॉपिक की तरफ। देखिए ये आपको नज़र आ रहा है जी cytoplasm लिखा हुआ है। देखिए अगर इस cytoplasm को मैं तोड़ दूं, ब्रेक कर दूं टू वर्ड्स के अंदर, तो ये टूट जाएगा साइटो एंड प्लाज्म के अंदर। तो साइटो का मतलब होगा सेल एंड प्लाज्म कहते हैं फ्लूइड को, लिक्विड को, यानी कि सेल के अंदर जो फ्लूइड होगा, जो लिक्विड होगा, उसको हम कहेंगे cytoplasm. देखिए बेटा अगर हम इस डायग्राम के ऊपर गौर करें तो cytoplasm हमको कहाँ पर मिलेगा, उसकी लोकेशन कहाँ पर है। देखिए यहाँ पर आपको लिक्विड नज़र आ रहा है, ये छोटे-छोटे आपको दाने नज़र आ रहे हैं, असल में ये क्या फ्लूइड है, जिसको हम क्या कहते हैं cytoplasm. Cytosol plasm fluid, यानी कि सेल के अंदर जो फ्लूइड मौजूद है वो क्या कहलाएगा जी बेटा, cytoplasm. तो देखिए बेटा अब इसकी हम साइंटिफिक डेफिनेशन करते हैं कि जी साइंस की ज़बान में इसकी डेफिनेशन क्या है। अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें तो cytoplasm बेटा लिविंग कंटेंट होता है। लिविंग कंटेंट का मतलब होता है जानदार मटेरियल। देखिए अगर cytoplasm डेड होता, cytoplasm के अंदर जान ना होती, तो यानी कि सेल फिर लाइव किस तरह होता, सेल किस तरह सरवाइव करता, सेल किस तरीके से जिंदा होता। जब सेल जिंदा ना होता तो जानदार भी ना होते, यानी कि cytoplasm की प्रेजेंस ने सेल को जिंदा रखा हुआ है। इस तरह वो हमारी सारी एक्टिविटीज़ ऑल ऑर्गेनिज्म के अंदर सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही हैं, बहुत सारे रिएक्शन हो रहे हैं, लाइफ चल रही है बेटा। तो देखिए ये cytoplasm अब क्या है, लिविंग कंटेंट है, एक जानदार मटेरियल है। अब इसकी थोड़ा लोकेशन देख लेते हैं कि जी cytoplasm कहाँ पर लोकेट करता है सेल के अंदर, कहाँ से लेकर कहाँ तक मौजूद होता है। देखिए बेटा ये हम कह सकते हैं कि जी ये nucleus से लेकर cell membrane तक स्प्रेड आउट होता है, nucleus से लेकर cell membrane तक फैला होता है। इस डायग्राम के ऊपर हम थोड़ा गौर करें तो देखें सेंटर में आपको क्या nucleus नजर आ रहा है, एक गोल Structure नजर आ रहा है जिसको हम क्या कहते हैं nucleus. और nucleus के बाद यहाँ पर अगर गौर करें तो ये सबसे बाहर आपको एक दीवार नजर आ रही है, एक मेम्ब्रेन नजर आ रही है जिसको हम क्या कहते हैं cell membrane. तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जी nucleus से लेकर cell membrane तक जो ये सारा फ्लूइड मौजूद है इसको हम क्या कहेंगे, cytoplasm.
और इस cytoplasm के अंदर मुख्तलिफ ऑर्गेनेल्स, मुख्तलिफ पार्ट्स आप देख रहे हैं यहाँ पर तैर रहे हैं, जिस तरह गाल्जी बॉडीज मौजूद हैं, यहाँ पर देख सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद है, एंडोप्लाज्म रेटिकुलम मौजूद है, राइबोसोम मौजूद हैं एंड परऑक्सीसोम ये भी मौजूद हैं। फ्लूइड के अंदर यानी कि cytoplasm के अंदर फ्लोटिंग कर रहे हैं, तैर रहे हैं बेटा। अब एक नेक्स्ट टर्म है बेटा प्रोटोप्लाज्म। अब ये मोस्टली एग्जाम में आ चुका है कि प्रोटोप्लाज्म किसको कहते हैं। अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें तो इसको हम कह सकते हैं कि जी nucleus plus cytoplasm is called protoplasm, यानी कि न्यूक्लियस एंड cytoplasm को जब हम एक साथ मिला लेंगे तो वो क्या बन जाएगा, प्रोटोप्लाज्म। तो आइए इस डायग्राम के ऊपर गौर करते हैं कि प्रोटोप्लाज्म कहाँ पर मौजूद है। देखिए हमने पहले बात की है कि जहाँ पर ये सारा फ्लूइड जो मौजूद है इसको हम क्या कहते हैं, cytoplasm. तो cytoplasm प्लस हमने कहा न्यूक्लियस, cytoplasm और न्यूक्लियस को जब इकट्ठे मिला लेंगे तो हम कहेंगे कि जी ये हमारा क्या है, प्रोटोप्लाज्म। देखिए बेटा अगर इस cell membrane को हम उड़ा दें तो अंदर जो मटेरियल है cytoplasm और न्यूक्लियस, तो इसको हम कहेंगे कि ये प्रोटोप्लाज्म है। तो प्रोटोप्लाज्म का कहते हैं कि जी ये सिर्फ और सिर्फ eukaryotic cell में पाया जाता है, यानी कि एनिमल सेल में होता है, प्लांट सेल में होता है और जो दूसरे eukaryotic cell होते हैं। लेकिन ये प्रोटोप्लाज्म प्रोकैरियोटिक सेल में मौजूद नहीं होता। अब उसकी क्या वजह है, क्यों नहीं होता? जिस तरह एक बैक्टीरियल सेल है उसके अंदर प्रोटोप्लाज्म नहीं होता। आइए इसकी वजह जानते हैं जी। देखिए हमने कहा है कि जी प्रोटोप्लाज्म कॉम्बिनेशन है न्यूक्लियस एंड cytoplasm का। तो अगर हम बैक्टीरियल सेल के ऊपर गौर करें, बैक्टीरिया सेल को देखें तो उसके अंदर हमको सिर्फ और सिर्फ cytoplasm नज़र आता है और हमको इस तरह का यानी कि सफेरिकल मटेरियल, इस तरह ऑर्गेनेल न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता बैक्टीरियल सेल में, तो हम नहीं कह सकते कि वहाँ प्रोटोप्लाज्म होता है। वहाँ सिर्फ और सिर्फ cytoplasm होता है और अंदर जेनेटिक मटेरियल वगैरह मौजूद होता है। तो अब देखते हैं बेटा कि कंपोनेंट्स कौन से हैं cytoplasm के, cytoplasm के कौन से पार्ट्स हैं जिनकी हमने डिटेल पढ़नी है। कंपोनेंट की अगर बात करें, यानी कि cytoplasm के पार्ट्स की बात करें, तो इसके कंपोनेंट को तीन मज़ीद पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक को कहते हैं कि जी cytosol, सेकंड को हम कहते हैं इनसॉल्युबल वेस्ट, एंड थर्ड होगा हमारे पास ऑर्गेनेलीज। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं जी cytosol क्या होता है, जो फर्स्ट कंपोनेंट है cytoplasm का। Cytosol को हम डिफाइन कर सकते हैं कि जी ये सॉल्युबल पार्ट होता है cytoplasm का, यानी कि soluble part of the cytoplasm is called cytosol. यानी कि cytosol इस फ्लूइड के अंदर यानी कि cytoplasm के अंदर सॉल्युबल होगा, डिजॉल्व होगा, तो इस वजह से हम इसको कहेंगे cytosol. देखिए इस cytoplasm के अंदर जो cytosol मौजूद है, जिसको हमने कहा कि जी डिजॉल्व फॉर्म में है, सॉल्युबल पोर्शन है उसका, देखिए उसके अंदर जो पानी की कंसंट्रेशन क्या होगी, cytosol के अंदर तो पानी की जो कंसंट्रेशन है वो 90 परसेंट है, यानी कि मैक्सिमम इस cytosol के अंदर पानी मौजूद होता है और ये 90 परसेंट उसकी कंसंट्रेशन है। देखिए cytosol को फर्दर हम डिवाइड कर रहे हैं किस में, ट्रू सॉल्यूशन और नेक्स्ट है जी कोलाइडल सॉल्यूशन। अब देखेंगे जी ट्रू सॉल्यूशन क्या होता है और कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है। यानी कि ये cytoplasm था, उसके अंदर cytosol था जो सॉल्युबल पार्ट था, उस सॉल्युबल पार्ट को हमने मजीद डिवाइड कर दिया true solution and colloidal solution में। तो अब देखते हैं कि जी ट्रू सॉल्यूशन क्या होता है। ट्रू सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो ये ट्रांसपेरेंट होता है। ट्रांसपेरेंट क्या चीज़ होती है, जिस तरह एक शीशे का गिलास होता है, अगर हम वहाँ से देखें तो आर पार चीज़ें हमको नज़र आती हैं, तो उसको हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट। यानी कि जो ट्रू सॉल्यूशन होगा cytosol का, ये ट्रू सॉल्यूशन ये ट्रांसपेरेंट होगा, ये यानी कि बहुत ही शिफाफ होगा और इसके आर पार देखा जा सकता है। अब देखें ट्रू सॉल्यूशन बनता कैसे है। ट्रू सॉल्यूशन इस तरह बनता है जब स्मॉल मॉलिक्यूल आपस में मिलते हैं, छोटे छोटे मॉलिक्यूल आपस में मिलते हैं तो वो ट्रू सॉल्यूशन बनाते हैं। Small molecule combine to each other and they form the true solution. साफ ज़ाहिर है छोटे मॉलिक्यूल होंगे तो वो ट्रांसपेरेंट मटेरियल बनाएंगे, जिसको हमने क्या कहा है, ट्रू सॉल्यूशन। अब स्मॉल मॉलिक्यूल क्या हो सकते हैं, जिस तरह वाटर हो गया, शुगर हो गया और छोटे छोटे और मॉलिक्यूल हो गए, यानी जिनका मॉलिक्यूलर वेट कम होता है, थोड़ा होता है, उनको हम क्या कहते हैं, स्मॉलर मॉलिक्यूल्स। अच्छा, एक और पॉइंट भी आपको मैं बताता चलूं कि जी जो ट्रू सॉल्यूशन होता है उसके जो मॉलिक्यूल होते हैं, स्मॉल मॉलिक्यूल, छोटे मॉलिक्यूल, और ये फिल्टरेबल होते हैं, यानी कि इनको हम फिल्टर कर सकते हैं क्योंकि इनका साइज छोटा होता है। जिनका साइज छोटा हो वो आसानी से यानी कि फिल्टर हो सकते हैं, वो फिल्टर पेपर से गुजारे जा सकते हैं। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि जी कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है। कोलाइडल सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो ये यानी कि सेमी ट्रांसपेरेंट होता है। सेमी ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है यानी कि जो मुकम्मल शिफाफ ना हो। अब यहाँ पर यानी कि इसको हम कह सकते हैं कि ये जी थोड़ा गदला होगा, यानी कि इसके अंदर ये वो थोड़ा हम कह सकते हैं कि जी वो मटियालापन होगा, ये हमको थोड़ा ओपैक नजर आएगा। और ये कोलाइडल सॉल्यूशन बेटा large molecule combine to each other and they form the colloidal solution. तो यहाँ पर यानी कि बात उलट हो गई, वहां पर हमने कहा था ट्रू सॉल्यूशन में कि छोटे मॉलिक्यूल मिलेंगे तो ट्रू सॉल्यूशन बनेगा, लेकिन हम कोलाइडल सॉल्यूशन में जो बात कर रहे हैं वो ये है कि लार्ज मॉलिक्यूल, बड़े बड़े मॉलिक्यूल जब आपस में मिलेंगे वो तो क्या बनाएंगे, कोलाइडल सॉल्यूशन। और ये कोलाइडल सॉल्यूशन सेमी ट्रांसपेरेंट होगा, फुल शिफाफ नहीं होगा, फुल ट्रांसपेरेंट नहीं होगा। अब वो लार्ज मॉलिक्यूल कौन से हो सकते हैं कि प्रोटीन हो, हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, यानी जिनका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, जो बड़े बड़े मॉलिक्यूल होते हैं वो कोलाइडल सॉल्यूशन बना रहे होते हैं बेटा।
देखिए नेक्स्ट अगर हम गौर करें तो कोलाइडल सॉल्यूशन को फर्दर डिवाइड किया गया है, उसको मजीद तकसीम किया गया है किसमें, सोल एंड जेल में। अब देखिए ये आपकी शॉर्ट क्वेश्चन है, सोल, जेल, cytosol क्या होते हैं, ये अक्सर एग्जाम में आते हैं बेटा, इनको आपने माइंड में रखना है, याद करना है बेटा। अगर हम सोल की बात करें तो ये एक तरह की नॉन विस्कस मटेरियल होता है, यानी कि जो गाढ़ा ना हो, यानी कि उसको हम कह सकते हैं वो नॉन विस्कस होगा। और ये नॉन विस्कस मटेरियल यानी कि जो डिल्यूट मटेरियल होगा, जो डिल्यूट फ्लूइड होगा, जिसको हम क्या कह रहे हैं, सोल कह रहे हैं, तो ये पेरिफेरल रीजन में पाया जाएगा सेल के। अब पेरिफेरल रीजन से क्या मुराद, पेरी कहते हैं साइड एरिया, किनारों वाली जगह। अगर हम यहाँ पर गौर करें तो यहाँ वाज़ेह तौर पर हम देख सकते हैं ये हमारे पास बेटा एनिमल सेल मौजूद है। अब इसका पेरिफेरल रीजन कौन सा होगा, देखिए ये सेल मेम्ब्रेन के साथ जो ये आपको रीजन नजर आ रहा है, ये जो आपको रेड डॉट नजर आ रहे हैं, इसको हम कहेंगे कि ये पेरिफेरल रीजन है। और ये वाला जो आपको लिक्विड नजर आ रहा है पेरिफेरल रीजन में, किनारों पर आपको जो नजर आ रहा है, इसको हम कहेंगे सोल, क्योंकि हमने बात की थी कि नॉन विस्कस मटेरियल जो पेरिफेरल रीजन में मौजूद होगा उसको हम क्या कहेंगे, सोल कहेंगे बेटा। ये किनारों पर क्यों मौजूद है बेटा, क्योंकि ये इतनी विस्कस नहीं है, ये गाढ़ा नहीं है, डिल्यूट होने की वजह से ये किनारों पर ही रहेगा, पेरिफेरल रीजन में रहेगा। नेक्स्ट है जी जेल, जिसको हम कह सकते हैं कि जी ये जेल आपने देखी होगी, ये विस्कस होती है, ठीक है ना, ये ज़्यादा गाढ़ी होती है। तो जेल हमारे पास विस्कस मटेरियल है और ये न्यूक्लियस के अराउंड होगा, न्यूक्लियस के करीब हमको दिखाई देगा। अगर हम यहाँ पर गौर करें बेटा तो यहाँ पर आपको न्यूक्लियस नजर आ रहा है और न्यूक्लियस के साथ जो आपको मटेरियल नजर आ रहा है ये जेल है, यानी कि एक तरह का ये विस्कस मटेरियल है, ये एक तरह का गाढ़ा मटेरियल है, जिसको हमने क्या कहा, जेल कहा। बेटा हम नेक्स्ट मूव करते हैं, वो है जी फंक्शंस क्या होते हैं। अब cytoplasm का हम Function देखने वाले हैं। जो इसका सबसे पहला Function है उसको हम कहते हैं कि जी ये as a store house work करता है, यानी कि ये जो cytoplasm है एक तरह का स्टोर हाउस है। देखिए जिस तरह एक स्टोर रूम में हमारे घर में होते हैं ना, उनके अंदर बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती हैं, सारी चीज़ें घर की इकट्ठी होती हैं, ठीक है ना। तो इसी तरह ये cytoplasm भी एक स्टोर हाउस है जिसके अंदर हर किस्म की चीज़ पड़ी हुई है। देखिए स्टोर हाउस के हवाले से अगर हम बात करें तो इसके अंदर वाटर होगा, साल्ट्स होंगे, मिनरल्स होंगे, यानी कि पानी, नमकियात, ये सारी चीज़ें किसके अंदर होंगी, cytoplasm के अंदर होंगी। यहाँ पर ये cytoplasm के अंदर ये मिनरल वगैरह आप देख सकते हैं, साल्ट वगैरह, वाटर, ये सारा कुछ मौजूद है। इस तरह हम कह सकते हैं ये एक तरह का स्टोर हाउस है जिसके अंदर चीज़ें स्टोर हैं।
नेक्स्ट Function है बेटा साइट मेटाबॉलिक पाथवे, यानी कि ये एक साइट, साइट कहते हैं जगह को, यानी कि एक तरह की ये जगह प्रोवाइड कर रहा है मेटाबॉलिक पाथवे, यानी कि यहाँ पर मेटाबॉलिज्म हो रही है। मेटाबॉलिज्म को आपने पढ़ा होगा, जो कॉम्बिनेशन है कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म का, जिसमें क्या होता है, चीज़ें टूट रही होती हैं, चीज़ें बन रही होती हैं, उसको हम क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म की अगर हम बात करें तो एक एग्जांपल है हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस का अमल। अब ग्लाइको कहते हैं बेटा ग्लूकोज को, लाइसिस कहते हैं ब्रेक डाउन, यानी कि ग्लूकोज की जो ब्रेक डाउन होती है उसको हम ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। ग्लूकोज का टूटना ये क्या होता है, ग्लाइकोलाइसिस। और ये ग्लाइकोलाइसिस कहाँ पर हो रही होती है, ये ग्लाइकोलाइसिस cytoplasm के अंदर हो रही होती है। ये cytoplasm के अंदर ही ग्लूकोज टूट रहा होता है, यानी कि ये cytoplasm एक तरह का मेटाबॉलिक पाथवे दे रहा है जिसके अंदर बहुत सारे रिएक्शन हो रहे हैं। अब ये ग्लाइकोलाइसिस भी एक रिएक्शन है और इस तरह दूसरे रिएक्शन भी इसके अंदर हो रहे होंगे। नेक्स्ट Function है बेटा स्ट्रीमिंग मोशन। स्ट्रीम का मतलब होता है नदी। देखिए अब नदी में पानी बह रहा होता है तो इसके अंदर भी एक स्ट्रीमिंग मोशन होती है, एक स्ट्रीमिंग मूवमेंट होती है स्ट्रीम की तरह। अब यहाँ पर अगर गौर करें, ये जिसको हमने cytoplasm कहा है बेटा, ये cytoplasm एक तरह की मूवमेंट कर रहा होगा, ऐसा ऐसा ये क्या चल रहा होगा, जिस तरह पानी नदी का बह रहा होता है ना, तो ये cytoplasm इसी तरीके से ऐसा ऐसा मूव कर रहा होगा। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जी यहाँ पर कौन से ऑर्गेनेल है, गाल्जी बॉडीज वगैरह मौजूद होंगे, ये गाल्जी बॉडीज हैं। इसी तरह पर ऑक्सीसोम आप देख सकते हैं यहाँ पर मौजूद हैं और इनके अंदर राइबोसोम भी मौजूद हैं, ठीक है ना। और इसी तरह माइटोकॉन्ड्रिया भी यहाँ पर मौजूद है। अब यहाँ पर गौर कर सकते हैं, पर ऑक्सीसोम हो गए, गाल्जी बॉडीज होंगी, इसी तरह एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया एंड माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, न्यूक्लियस मौजूद होगा, राइबोसोम मौजूद होते हैं, यानी कि ये सेल ऑर्गेनेल उसके अंदर मौजूद होते हैं। अब यहाँ पर स्ट्रीमिंग मूवमेंट जो हो रही है, देखें हमने कहा है कि जी ये जो फ्लूइड है मूव कर रहा होगा। जब ये फ्लूइड मूव करेगा बेटा, यहाँ पर जो आपको ऑर्गेनेल नजर आ रहे हैं, जिस तरह ये राइबोसोम है, तो ये राइबोसोम भी अपनी पोजीशन चेंज करता जाएगा, जिस तरह ये यानी कि फ्लूइड आहिस्ता आहिस्ता मूव करता जाएगा। इसी तरह ये गाल्जी बॉडीज भी अपनी पोजीशन आहिस्ता आहिस्ता चेंज कर लेगी, क्योंकि ये फ्लूइड मूव कर रहा है ना, तो उसके अंदर ये ऑर्गेनेल भी आहिस्ता आहिस्ता मूव कर रहे होंगे। इसको हम कहते हैं कि जी ये स्ट्रीमिंग मूवमेंट हो रही है। आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि जिस ये एक तरह का पॉन्ड है, ये एक तरह का तालाब मौजूद है, जिसके अंदर सेंटर में हम कह सकते हैं कि इस तालाब के अंदर एक फुटबॉल पड़ी है और उस फुटबॉल को हम कह सकते हैं कि जी ये न्यूक्लियस है। और इस तालाब के अंदर हम कह सकते हैं कि जी एक तरह की जो बोन्स हैं, जो हड्डियां होती हैं, वो तैर रही हैं उसके ऊपर, तो उनको हम कहेंगे गाल्जी बॉडीज कहेंगे बेटा। और इसी तरह इस तालाब के अंदर छोटे-छोटे आपको Structure नजर आ रहे होंगे, गोल Structure, जिनको हम राइबोसोम कहते हैं, ये भी मौजूद होंगे बेटा। ये इस एक तरह के हम कह सकते हैं ये छोटी-छोटी बाल मौजूद हैं उसके अंदर।
और इस तालाब के अंदर यहाँ पर ये भी एक तरह का Structure है, आप कह सकते हैं ये कोई जिस तरह कोई बूट वगैरह होता है, हाँ कोई और चीज़ हो सकती है इस तरीके से, वो भी यानी कि फ्लोटिंग कर रही है, जिसको हमने माइटोकॉन्ड्रिया कहा है बेटा। इसी तरह इस तालाब के अंदर बेटा एक आपको उलझी हुई एक रस्सी नजर आ रही है, आपको फोल्डिंग में एक रोप नजर आ रही है। तो ये इस तरह समझे यहाँ पर फिशिंग हो रही है, हाँ कोई मछली का शिकार कर रहे हैं, यानी कि इस तालाब के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं बेटा, ठीक है ना। ये इस तरह का आप सीन क्रिएट कर सकते हैं याद करने के लिए बेटा। नेक्स्ट इसका Function है बेटा फ्लूइड मीडियम, यानी कि ये जो cytoplasm है ना एक तरह का फ्लूइड मीडियम है। मीडियम कहते हैं कोई स्पेस, कोई जगह देना, हायर करना। अब फ्लूइड मीडियम किस तरह है, हम इस तरह कह सकते हैं कि जी जिस तरह एक फैक्ट्री होती है ना, फैक्ट्री के अंदर आप यहाँ पर वो फैक्ट्री को समझ लें वो एक तरह की फ्लूइड मीडियम है, और फैक्ट्री के अंदर हम कह सकते हैं कि जी मुख्तलिफ चीज़ों की तैयारी हो रही होती है। जिस तरह एक इंडस्ट्री के अंदर, जिस तरह एक फैक्ट्री के अंदर कोई लेज़ की तैयारी अंदर हो रही है, हाँ जो लेज़ आप खाते हैं बेटा, इसी तरह कोई दूसरे प्रोडक्ट खाने के वो फैक्ट्री के अंदर बन रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरह ये भी एक फ्लूइड मीडियम है जिसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें बन रही हैं, टूट रही हैं, रिएक्शन हो रहे हैं, ठीक है ना बेटा। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।